नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए सैंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये नौकरी में है, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं, आगे ज़िंदगी पर ग्रोथ के विषय में जानना चाहते हैं और कितने अमीर बन सकते हैं ये जानना चाहते हैं और ज़िंदगी कैसी रहेगी। तो मैं आपको लिख के देता हूं कि करोड़पति बनना तय है और आपकी हथेली करोड़पति बनने वाली हथेली जरूर है। यहां पर से जातक जिंदगी पर पैसा ना कमाए, ये बिल्कुल संभव नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपके पॉजिटिव चीज़ को देखूंगा, फिर नेगेटिव चीज़ को देखूंगा, तीसरे आपके प्रश्नों को सुनेंगे, चौथे आपके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो पॉजिटिविटी में तो बहुत शानदार पॉजिटिविटी हाथ पर है, बेहद शानदार शानदार पॉजिटिविटी है, जहां पर से जातक जिंदगी पर अमीर बनते ही बनते हैं। लेकिन एक बहुत ताकतवर नेगेटिविटी भी है। इनके मस्तिष्क रेखा पर दिक्कत है, इनके मस्तिष्क रेखा पर प्रॉब्लम्स है, जहां पर से जातक को समस्याएं आती हैं, वो समस्याओं का परिचय कराऊंगा और उसको कैसे ठीक किया जाए उस विषय पर भी विचार करूंगा। तो सबसे पहले चीज़ तो मैं पॉजिटिव चीज़ दिखाना चाहूँगा। आखिर मैंने इस शब्द का प्रयोग किया क्यों? आखिर मैंने इस शब्द का प्रयोग पब्लिकली क्यों किया कि आप करोड़पति बनने वाले हैं? इसका क्या वजह था? क्योंकि आपके हाथ पर ताकतवर अवस्थाएं थी, ताकतवर भाग्य रेखा है, ताकतवर सूर्य रेखा, वी नुमा आकृति, square sign, क्या चाहिए अब? तो आइए देखते हैं। सबसे पहले तो देखो भाग्य रेखा कितनी पतली और कितनी विजिबल है। सबसे पहले तो भाग्य रेखा पर नजर जाता है जो कि बहुत पतली है और बहुत ज्यादा विजिबिलिटी के साथ है। आगे की भी भाग्य रेखा बहुत शानदार है, जिंदगी का लास्ट तक है, जुपिटर तक गई है। और खासा बात इस भाग्य रेखा में यह है कि ये दोहरे ब्रांच के साथ है और दोनों बहुत क्लैरिटी के साथ है। बहुत लोगों की भाग्य रेखा उनके हथेली पर अवस्थित होती है, लेकिन इतनी क्लैरिटी के साथ नहीं होती है जितनी क्लैरिटी के साथ इनके हथेली पर अवस्थित है। बहुत शानदार। उसके बाद यहां से देखो बहुत शानदार एक और भाग्य रेखा के ब्रांचेस। तो अगर ठीक से आप फील करेंगे तो ये एक त्रिशूल नुमा आकृति जरूर बना रही है, मतलब तीन क्षेत्र से धनलाभ के योग को बता रही है और आने वाले समय में उच्च स्तरीय सफलता को बता रही है। भाग्य रेखा के तीन ब्रांच का अर्थ ये होता है कि जातक को बहुत ज्यादा धन आता है, जातक की जिंदगी पर बहुत ज्यादा धन आता है, इस बात का परिचय कराती है। तो तीन तीन जगह से ये धन लाभ को इंडिकेट कर रही है। क्या बात है, बेहद शानदार। उसके बाद देखो पॉजिटिविटी सूर्य रेखा कितनी ज्यादा बड़ी है।
मतलब इनकी सूर्य रेखा जो है ना, ये बहुत कमाल है, बहुत ज़्यादा बड़ी सूर्य रेखा है, एकदम मज़ेदार सूर्य रेखा है। और इसी सूर्य रेखा पर एक त्रिभुजनुमा आकृति, जो कि ये भी शानदार है। यहाँ से भी एक ब्रांच है सूर्य रेखा के, यहाँ से भी एक त्रिभुजनुमा आकृति, क्या बात है। ये भी एक त्रिभुजनुमा आकृति यहाँ से भी बनी है और ये भी एक सूर्य रेखा के ब्रांचेस है। यहाँ भी देख लो कुछ ब्रांचेस सूर्य रेखा के साथ तो है। सारे ही लाइंस के मतलब को आगे चल के बताया जाएगा, तो वीडियो में बने रहें। अभी बस मैं पॉजिटिविटी को इंडिकेट कर रहा हूं। तो सूर्य रेखा बहुत जबरदस्त है, वी नुमा आकृति के साथ है। अब क्या चाहिए, वी नुमा आकृति करोड़पति वाली आकृति होती है, तो बहुत जबरदस्त। हम्म, उसके बाद देखो बुद्ध रेखा कितनी गजब, मतलब भाई साहब पैसे कहाँ रखोगे आप। बुद्ध रेखा भी बहुत शानदार आपके हथेली पर है, मतलब ये थोड़ी विजिबिलिटी कम है, जितनी विजिबल आपकी भाग्य रेखा है उतनी विजिबल आपकी बुद्ध रेखा नहीं है। तो यहाँ पर से थोड़ी विजिबिलिटी हम कम मानेंगे, लेकिन बुद्ध रेखा भी अच्छी बन रही है। यहाँ से भी एक ब्रांचेस बुद्ध के लाइन की तरफ से आगे बढ़ रहे हैं। बुद्ध पे खई रेखा जो इंसान को बहुत तेज तर्राक बनाती है, और यहाँ पर से अगर ठीक से आप फील करोगे तो एक स्क्वायर जैसी आकृति जो कि आपके सूर्य पर्वत, एग्जैक्टली सूर्य पर्वत पर है, इसके फल को भी बताया जाएगा। अभी मैं आगे देख रहा हूं इनके हाथ पर तो एक जबरदस्त दिखने वाली जीवन रेखा जो कि बहुत शानदार lifeline है, और इसी lifeline पर प्रगति के योग निरंतर आपके हथेली पर बने हुए हैं। तो ये तरक्की को इंडिकेट कर रही है जिंदगी पर आगे तो बहुत बेहतर तरक्की को बता रही है। आगे जिंदगी पर बहुत बेहतर तरक्की होने वाली है आपकी, बहुत जबरदस्त। और मंगल रेखा भी काफ़ी शानदार, मतलब बहुत ज़बरदस्त है मंगल रेखा भी। बृहस्पति पर एक स्क्वायर जैसी आकृति है जो कि ज़िंदगी के सेटल्ड होने का परिचय कराती है। मतलब पॉजिटिविटी तो रज रज के आपके हथेली पर है, भर भर के आपके हथेली पर है। जातक के ज़िंदगी पर एकदम खुशनुमा एहसास, जातक की तरक्की की प्राप्ति, जातक का मज़ेदार ज़िंदगी इस बात का परिचय करा रही है। बहुत शानदार पॉजिटिविटी। तो ये तो लाइंस के एवज में आपकी पॉजिटिविटी थी। अभी थोड़ा मैं प्लैनेट्स के एवज में देख लेता हूँ। केवल लाइंस के पॉजिटिव अवस्थाओं को देख के ज़्यादा आश्वस्त ना कर देना है, आपको अपने प्लैनेट्स के भी पॉजिटिविटी को देखना और समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। तो चलिए जी मैं आगे देखता हूँ और समझाता हूँ कि प्लैनेट्स कैसे हैं। इनके शुक्र भी बहुत अच्छे इनके तली पर है, बहुत ज़बरदस्त है। दोनों मंगल इनका बहुत ज़बरदस्त हाईली एनर्जेटिक है और इनका चंद्रमा भी बढ़िया है। सन मरकरी भी इनकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मतलब मैक्सिमम प्लैनेट्स जुपिटर को छोड़ के, बृहस्पति थोड़ा सा डाउन दिख रहा है मुझे, जुपिटर को छोड़ के बाकी सारे ही प्लैनेट्स आपके काफ़ी अच्छे कंडीशंस में, काफ़ी काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंडीशंस में है। मतलब क्या बोलूँ मैं, मैं क्या बोलूँ, बस मुझे एक ही बात जहन में आ रहा है कि मज़ेदार। तो प्लैनेट्स भी काफ़ी अच्छे कंडीशंस में थे, ये काफ़ी अच्छी पॉजिटिविटी आपकी थी। साथ ही साथ आपकी रेखाओं की बनावट भी जो है ना, ये मंत्रमुग्ध कर देने वाली है, मतलब बहुत अद्भुत है, जो बहुत कम लोगों के हथेली पर देखने को मिलती है। और ऐसी अवस्था जिस भी व्यक्ति के हथेली पर होती है, मतलब ज़िंदगी पर तरक्की की गारंटी है, इस ये तो तय है। ये तो होगी पॉजिटिविटी, और पॉजिटिव चीज़ को देखना समझना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैंने पॉजिटिविटी को पूरा क्लैरिटी के साथ देखने का कोशिश किया। अभी हम देखते हैं थोड़ी नेगेटिविटी, क्योंकि हाथ पर ना नेगेटिविटी भी रहती है, तो हमें नेगेटिव चीज़ों को भी समझना और देखना चाहिए। इस बात का आपको मैं परिचय करा रहा हूं। तो नेगेटिव चीज़ को भी हम देखते हैं। तो सबसे पहले नेगेटिविटी अगर मैं इनको दिखाने का प्रयास करूं इनके हाथ से, तो इनकी मस्तिष्क रेखा की बनावट थोड़ी सी अटपटी सी आपको लग रही होगी। ये मस्तिष्क रेखा इनकी टूटी हुई है। तो सबसे बड़ी नेगेटिविटी ये जो जिंदगी पर परेशान कर सकती है, मानसिक तनाव को देती है, मानसिक तनाव को देती है, जिंदगी पर परेशान कर सकती है ये नेगेटिविटी। अब इनकी मस्तिष्क रेखा में क्या हुआ है, अगर आप गौर करने का कोशिश करेंगे तो मस्तिष्क रेखा का यहां तक तो ठीक था, ये मस्तिष्क रेखा सीधी चली, यहां पर आके रुक गई। और ये अगर मैं एज देख रहा हूं यहां पर से, तो इसको मैं डायरेक्टली निकाल पा रहा हूं छत्तीस वर्ष का, थर्टी सिक्स की एज है। और अगर आप ठीक से फील करेंगे, थोड़ा सा लाइन और आगे बढ़ाऊं तो यहां पर भी ज़्यादा विजिबिलिटी नहीं है, ये तीन साल तक ज़्यादा विजिबिलिटी यहां पर नहीं है, ये बहुत कम विजिबिलिटी के साथ है। तो ये एक रास्ता, ये जो एक आपका जगह है ये वेकेंट रह गया है। और ये फिर आपकी चालीस वर्ष के बाद की मस्तिष्क रेखा अच्छी है। तो ये जो आपका छत्तीस से लेके चालीसवें साल तक का आयु है, ये मस्तिष्क रेखा के बगैर है और मस्तिष्क रेखा टूटी हुई है, तो ये मानसिक तनाव के योग को बताती है। पीक समय है, कैरियर का समय है, ये आपके लिए तकलीफदेह अवस्था माना जाएगा। तो आपके हाथ पर कोई नेगेटिविटी नहीं थी, यही एक नेगेटिविटी थी जो आपको परेशान कर रही थी, यही एक खास नेगेटिविटी थी। और आपके हाथ पर कोई नेगेटिविटी नहीं है। अगर आप इसका उपाय कर लेते हैं, अगर आप इसका उपाय कर लेते हैं, फिर तो लाइफ में कोई परेशानी ही नहीं, कोई समस्या ही नहीं। और आप जो तरक्की इस समय में एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे आप वंचित नहीं रहेंगे, उसको आप प्राप्त करेंगे। अगर आपकी मस्तिष्क रेखा की बनावट में थोड़ी भी दिक्कतें होती हैं, हालांकि इनके लगभग बत्तीस वर्ष की आयु के बाद से ही थी, क्योंकि थोड़ा दिक्कत आना शुरू हो जाता है दो तीन चार साल पहले। तो अगर आपके हाथ पर कोई नेगेटिविटी रहती है तो वो आपको परेशान करती है, और मस्तिष्क रेखा की नेगेटिविटी आपको मानसिक तनाव देती है। आप जिंदगी पर आगे कैसे बनोगे, आप जिंदगी पर आगे कैसे बढ़ोगे अगर आप मानसिक तनाव में रहोगे तो। तो यहाँ पर से ये तो बात आपके इतनी बता रही है मुझे, जहाँ पर से जातक की जिंदगी पर एक बहुत बड़ा नेगेटिविटी मस्तिष्क रेखा में था, और अभी आपके सैंतीस वर्ष की आयु है, तीन साल आपको और बिताना है। अब इसके लिए क्या उपाय करना है, सबसे पहले देखना है कि आखिर ये कितना तकलीफदेह है। पहले हम बीमारी के बीमारी के गहराई तक तो जाएंगे ना, फिर जाके उसका उपाय करेंगे, फिर जाके उसके मेडिसिन को देंगे। पहले ये देखना है कि एक, चलो एक आप आभास तो हो गया मुझे, एक अंदाज़ा मिल गया मुझे कि आपकी मस्तिष्क रेखा में गड़बड़ी है। अब ये कितनी देर तक गड़बड़ी है, कितनी ज़्यादा गड़बड़ी है, कितने डेप्थ है इस गड़बड़ी में, इस बात को देखने के लिए मुझे आपके कुंडली का अध्ययन करना पड़ेगा, वर्तमान परिस्थिति को देखना पड़ेगा, वर्तमान परिस्थिति के बाद इसके विषय में विचार करना पड़ेगा। अगर कोई मारक समय होगा, कोई बहुत ज़्यादा मारक समय होगा, क्योंकि बहुत केसेस में बहुत ज़्यादा मारक समय भी ज़िंदगी पर आ जाता है, तो अगर कोई बहुत ज़्यादा मारक समय होगा तो फिर ये इसके लिए आपको रेमेडी करने की आवश्यकता पड़ेगी, बहुत ज़रूरी आवश्यकता पड़ेगी रेमेडी करने की। अगर ये नॉर्मल होगा तो इसके लिए आपको ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि आप रेमेडी करो, नॉर्मल रेमेडी से ये ठीक हो जाएगा। क्योंकि ये थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली अवस्था ज़रूर थी, तो इस केस में मैं आप ज़रूर चाहूँगा कि आप एक बार अपने कुंडली का अध्ययन जरूर करें, कंसिडर कुंडली जरूर करें, ताकि आपके लिए ये बड़ी आसान हो। तो ये चीज़ आपने देख लिया। यहाँ पर से अब आगे मैं देख रहा हूँ आपके हथेली पर और क्या चीज़ें मुझे दिख रही है। और नेगेटिविटी में ना, जैसा मैंने कहा था कि बुद्ध रेखा बहुत विजिबल नहीं है, तो जब बुद्ध रेखा बहुत ज़्यादा विजिबल ना हो तो जातक की ज़िंदगी पर धन संचय करने में थोड़ी समस्याएं आती हैं। पैसे उतने ही आते हैं जितने खर्च होते हैं। अगर ये विजिबिलिटी हो जाए इसमें तो फिर पैसे बहुत ज़्यादा आते हैं। तो हालांकि होने के चांसेस हैं, होने के चांसेस हैं कि ये विजिबल हो जाए, चूँकि मस्तिष्क रेखा पर भी एक दिक्कत था, वो एक प्रॉब्लम थी। बाकी जीवन रेखा पर भी इसी कुछ आयु में कुछ विपरीत परिस्थिति के योग बने हुए हैं। इसका अर्थ ये होता है कि जातक की ज़िंदगी पर हल्की हल्की विपरीत परिस्थिति बनती है। मतलब जितना कामयाबी और तरक्की एक्सपेक्ट करते हैं कि ये मुझे मिल जाना चाहिए, उस कामयाबी और तरक्की में कमी को इंडिकेट करती है। तो ये कुछ इनकी नेगेटिविटी इनके हाथ पर थी जो कि मुझे दिखी। और भी कुछ नेगेटिविटी है जिसको मैं दिखाने का कोशिश करता हूँ। जुपिटर यहाँ से दबाव था, तो जातक जितना कामयाबी एक्सपेक्ट करते हैं या जिस लेवल की कामयाबी एक्सपेक्ट करते हैं उस उस लेवल की कामयाबी पाने में उनको समस्याओं का सामना करना पड़ता है। मतलब जातक को कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में, जातक को ज़िंदगी पर आगे बढ़ने में कुछ समस्याओं का, कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ता है। ये इस बात का परिचय करा रही है और जुपिटर के लिए भी रेमेडी कर लेना चाहिए। बाकी एक रेखा मस्तिष्क रेखा की यहां पर आके जुड़ रही है, तो एक सीमियन लाइंस का फॉर्मेशन ये जरूर कर रही है। इसका अर्थ ये होता है कि जातक काफी भावुक प्रवृत्ति के हैं, भावुकता में जिंदगी पर गलतियां करते हैं, और अगर आप जिंदगी पर गलती कर रहे हैं भावुकता में तो ये भी आपके लिए दिक्कत वाली बात है। तो यही उनकी कुछ नेगेटिविटी थी। बाकी बुद्ध फिंगर थोड़ी छोटी प्रतीत हो रही है, तो ये इंडिकेट कर रही है कि अगर बुद्ध फिंगर आपकी छोटी हो तो आप डिसीजन मेकर अच्छे नहीं हैं। निर्णय लेने में थोड़ी समस्याओं का ये परिचय जरूर कराती है। तो निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता है। अगर आपने निर्णय सोच समझ के नहीं लिया तो फिर दिक्कत है। चलो जी, चीज़ आपने देख लिया। अभी अभी इनके और क्वेश्चन पर चलते आगे ग्रोथ कितना होगा, तो मैं कह रहा हूं कि 40 वर्ष के बाद एक्सट्रीम ग्रोथ आपको दिखेगा, वो आपके जीवन रेखा भी बता रही है और भाग्य रेखा प्रॉपरली स्पष्टता के साथ क्लियर कर रही है। एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी, जिंदगी पर धन लाभ, पैसे की आगमन, मतलब गजब रहती है। तो जो मूल समस्या है वो 40 में 60 की आयु तक है। 40 ईयर्स तक आपको संभलने की आवश्यकता है। 40 ईयर्स के बाद तो विशेष समस्या के योग नहीं है। चलो जी, अभी मैं और विचार करता हूं आपकी जीवन रेखा से आपके आगे की ज़िंदगी को पूर्णतः कवर करने का कोशिश करता हूं। तो lifeline क्या बता रही है, अच्छे परिवार से होते हैं, बचपन में progress line था, लेकिन यहाँ से थोड़ा तनाव था, तो थोड़े स्ट्रगल्स ज़िंदगी पर रहते हैं। ये थोड़े स्ट्रगल्स को तो ज़िंदगी पर बताता ही है, जहाँ पर से मुझे आपके दिल दिखा और समझा भी रही है।
लेकिन आगे जैसे जैसे आप ज़िंदगी पर बढ़े हैं तो प्रगति का योग मतलब कुछ कुछ अचीवमेंट आपको मिलता रहा है। एक आपके ग्यारहवें वर्ष में था, एक आपके बीस बाईस वर्ष में कोई काम के स्टार्टअप के योग थे। बाईस वर्ष के बाद एक चौबीस वर्ष में तरक्की थी, फिर एक आपके सत्ताईस वर्ष में थी, फिर एक आपके तीसवें साल में थी, तीसवें के बाद विपरीत परिस्थिति बनी बत्तीसवें में, फिर तकरीबन एक चौंतीसवें में, फिर एक आपके छत्तीसवें में कोई दिक्कत, उसके बाद जीवन रेखा स्मूथ, एक बेहतरीन तरक्की आपके चालीसवें साल में है। फोर्टी ईयर्स के आसपास एक तरक्की है, फिर फोर्टी फोर में एक तरक्की है, फिर फोर्टी थ्री में भी है, यहाँ पर ये देख लो फोर्टी टू में भी है, फिर आगे देख लो यहाँ पर से देखो ये फोर्टी सिक्स में भी है, फिर आपकी तकरीबन फोर्टी एट में भी है, फिर यहाँ पर देखो फिफ्टी टू, फिफ्टी ईयर्स के आसपास फिफ्टी टू में भी है, फिफ्टी फाइव में भी बढ़िया तरक्की है, फिफ्टी सेवन में है, फिर तकरीबन सिक्सटी में है, सिक्सटी टू में है, सिक्सटी फाइव में भी एक तरक्की है, फिर एक ट्रायंगल है सिक्सटी फाइव के बाद, सिक्सटी फाइव के बाद भी lifeline बहुत ज़बरदस्त है, फिर एक तकरीबन आपके मान के चलो सिक्सटी एट में, सिक्सटी एट के बाद भी lifeline अच्छी दीर्घायु है। ट्रायंगल्स भी लास्ट में, तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जीवन रेखा की बनावट इंडिकेट कर रही है कि जातक की ज़िंदगी मज़ेदार बीतती है, जातक की ज़िंदगी हाईली कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मूल तरक्की के एहसास आपके दिल मुझे चालीसवें साढ़े के आयु के बाद करा रहे हैं। मंगल रेखा भी खासा अवस्थित है, जो कि आपको सपोर्ट करने वाली रेखा के रूप में आपके हथेली पर अवस्थित है, जहां पर से जातक की ज़िंदगी पर यह सपोर्ट को बताती है, जो सपोर्ट जातक की ज़िंदगी पर मिलता ही है। तो यहाँ पर से इनके जीवन रेखा का यह विश्लेषण हो गया और कहीं ना कहीं इनके पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ को मैंने दिखा दिया और समझा दिया। अभी इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं इनके पाम के शेप से, क्योंकि पाम के शेप को देखना बहुत ज़रूरी है आगे के बारे में बताने हेतु। तो पाम का शेप इनका क्या बता रहा है, ये इनका रेक्टेंगल शेप का पाम है। बड़े ज़िद्दी परिवर्ती के व्यक्ति होते हैं आप, ज़िद बहुत ज़्यादा होता है ज़िंदगी पर कुछ करने का, ये ज़िद का परिचय आपके लिए मुझे करा रही है। और बढ़िया बढ़िया लाइंस, बढ़िया प्लैनेट कंडीशंस है, जितनी ज़्यादा गद्देदार अवस्था हो तो ये इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति उतने सम्मान को ज़िंदगी पर पाते हैं और उतने कंफर्टेबिलिटी के साथ अपने ज़िंदगी पर अपनी ज़िंदगी को बताते हैं, इस बात का ये परिचय करा रही है। और गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है, पैसे की तो मूल रूप से कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, पैसे बहुत ज़्यादा आते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम। तो ये देख लिया आपने, गुलाबी हथेली इसी बात को इंडिकेट करती है। अभी मैं आगे इनके थंब को देखता हूं, तो एक थंब जो है ना इनका बहुत ज़बरदस्त है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति यवा करती है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के बहुत ही अच्छे लाइंस हैं, ये इंडिकेट करती है जातक बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं। ट्रायंगल से जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है और ज़बरदस्त आपका थंब है, ज़बरदस्त। तो ये इंडिकेट कर रहा है जातक बहुत ज़्यादा पराक्रमी होते हैं, एक्सट्रीम पराक्रमी होते हैं, एक्सट्रीम। लाइफ में कुछ करने की इच्छा बड़ी तीव्र होती है इनकी, और स्ट्रांग थंब है तो फिर स्ट्रांग मानसिकता भी होती है।
यहाँ पर से लाइन से इंडिकेट कर रही है कि ये दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति थोड़े से कभी कभार घबराते भी हैं, थोड़े घबराहट भी, अगर घबराहट की समस्या कोई बताती है, ये समस्या थोड़ी अंदर से थोड़ी दर्द की भावना, ये इस चीज़ का भी परिचय कराती है। ये जो लाइंस मैंने यहाँ ड्रॉ किया है। वैसे थंब बढ़िया है तो झुकने वाली पर्सनैलिटी बिल्कुल भी नहीं है इनकी। ज़िंदगी पर आगे बढ़ने वाली पर्सनैलिटी है और ज़िंदगी पर ऐसे व्यक्ति आगे बढ़ते भी इस बात का भी गारंटी है। तो बेहतरीन थंब है। बाकी समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे व्यक्ति, बहुत ज़्यादा समझदार प्रवृत्ति के हैं, समझदारी से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं और लाइंस काफ़ी अच्छे इनके हाथ पर। ये दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं, सबके लिए अच्छा सोचना। थोड़ी इंट्रोवर्ट है, इस ये इस बात का परिचय करा रही है, ज़्यादातर थोड़े इंट्रोवर्ट रहते हैं। बृहस्पति फिंगर टुंड टेंड कर रही है, अच्छी धार्मिक आस्था है आपकी। और सैटर्न फिंगर लंबी है तो अच्छे मेहनती व्यक्ति हैं आप। सूर्य फिंगर लंबी हिम्मत को दर्शा रही है, बुध फिंगर थोड़ी छोटी है। तो डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स और निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता है। तो यहाँ पर डिसीजन मेकिंग सोच समझ के करने की आवश्यकता है। बाकी फिंगर लंबे कर अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समाज, अच्छी समझदारी का परिचय तो करा ही रही है। बाकी अगर मैं आगे देख लूँ यहाँ पर से, तो यहाँ पर से थोड़ा दबाव है, तो इंसान की ज़िंदगी पर प्रारंभिक समय स्ट्रगल रहता है। बाकी ये कुछ लाइंस पर उपकारी, ये प्राग, ये मतलब प्रोग्रेस वाली थी और square sign था। बत्तीस वर्ष के बाद ज़िंदगी रहती है, पर पराक्रमी व्यक्ति हैं आप और परोपकारी भी है साथ साथ, मतलब ज़्यादातर दूसरे के लिए करना चाहते हैं, ये आपकी अतली ही मुझे समझा रही है। और बड़े समझदार प्रवृत्ति के होते हैं आप, बड़े समझदार प्रवृत्ति के, बहुत ज़बरदस्त इनकी ये है, मतलब माउंट्स काफ़ी प्रबलतम अवस्था में इस बात का परिचय करा रही है कि बृहस्पति एक समय के बाद ठीक है, लेकिन फिर भी इसका उपाय कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर शुरू में थोड़ा गड़बड़ होना तो ये थोड़ा इंपैक्ट ज़िंदगी पर तो डालता है, ये थोड़ा सा हार्ड इंपैक्ट लाइफ पर डालता है। बाकी अगर मैं आगे देखूँ तो यहाँ पर से एक माइंड रेखा जो टूटी हुई थी, चालीस में साठ के बाद अच्छी है, कुछ ट्राइंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है, नॉर्मल इमोशंस का परिचय करा रही है, तो भावुक व्यक्ति हैं आप। बाकी आगे के हृदय रेखा भी काफ़ी शानदार है आपकी, नो डाउट हृदय रेखा में विशेष समस्याएं नहीं है। उसके बाद आगे मैं देखूँ तो यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है। बाकी भाग्य रेखा जिंदगी का लास्ट तक है तो भाग्य का साथ, ये तीन क्षेत्र से धनलाभ के योग को भी बता रही है। ये सब भी लाइन है जो भाग्य के साथ को दिखा रही है। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया है। जातक बहुत समझदार प्रवृत्ति के, बेसिक नॉलेज बहुत अच्छा होता है। सूर्य रेखा बहुत कमाल है, जातक बहुत समझदार है, जिंदगी पर आगे बढ़ना जानते हैं और आगे बढ़ भी जाते हैं। ट्रायंगल्स है जो आपकी नेगेटिविटी को दूर कर रही है, ये भी देख लो त्रिभुजनुमा आकृति। सूर्य रेखा आगे भी बढ़ रही है, यहाँ से भी एक त्रिभुज है, ये भी एक त्रिभुज को बता रही है। पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ, बाकी जातक अपने तब पर बहुत संपत्ति भी बनाते हैं। प्रॉपर्टी का सुख का योग है, ये भी मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख को बता रही है और समझा रही है। ये एक स्क्वायर है सूर्य पर, ये इंडिकेट कर रहा है जातक जिंदगी पर बहुत बड़ा कार्य करते हैं, प्रॉपर्टी बनाते हैं और बड़ी अचीवमेंट को पाते हैं। और ज़बरदस्त आपकी बुद्ध पे खड़ी लाइन से इंसान बहुत तेज़ भी है। सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य भी करते हैं, जिंदगी पर आगे बढ़ने के लिए समर्पित रहते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है तो हाईली एनर्जेटिक है। मंगल आपके एनर्जी, पराक्रम, समर्पण को दर्शाता है, दीर्घायु को दर्शाता है, लॉजिकल योग को बताता है कि ज़्यादा काफ़ी लॉजिकल होते हैं और दोनों मंगल इनके हाथ पर बहुत अच्छा है।
बाकी चंद्रमा अगर मैं देख रहा हूँ इनके हाथ पर, तो चंद्रमा भी बढ़िया दिख रहा है, घर से दूर की उन्नति कुछ विशेषतम यात्राओं को बता रही है, विदेशी धरती से धन लाभ को बता रही है। वैसे चंद्रमा इनका काफी प्रबल है तो धन आगमन को भी इंडिकेट कर रही है, जो जातक की जिंदगी पर पैसा आता है इस बात का परिचय करा रही है। तो चंद्रमा काफी प्रबल है। ये लाइन्स है अभी प्रॉपर क्लियर क्लैरिटी के साथ नहीं है, तो थोड़े धन के हानि को भी बताती है कि ये धन संचय नहीं कर पाते, लेकिन आगे ये डार्क होगी तो बहुत कर पाएंगे आप। ये भी कुछ लाइन्स हल्की फुल्की पेट की प्रॉब्लम्स को बताती है। बाकी भाग्य रेखा अठारह वर्ष के बाद बढ़िया थी, फिर जिंदगी का लास्ट तक है। छत्तीस वर्ष के बाद भी कमाल है, जिंदगी का लास्ट तक बेमिसाल है। सूर्य रेखा तो अद्भुत है, मैं क्या बोलूँ, मैं बस एक ही शब्द बोलूँगा, मज़ा आ गया इस सूर्य रेखा को देख के। ये भी एक देखो सूर्य रेखा के ब्रांच है, ये भी ब्रांच है, बहुत कमाल। जीवन रेखा बहुत ही अच्छी है, आयु दीर्घायु मंगल रेखा भी कमाल है, ऐसे व्यक्ति लंबा बसते हैं। लग्जरी के लाइन्स है, थोड़े स्ट्रेस के लाइन थे वो बड़ा सामान्य था। मनी मैनेजमेंट प्रबल है, पैसा जिंदगी पर आता ही आता है, नो डाउट। और थोड़े स्ट्रेस के लाइन आपके अंदर पर जरूर है, तो इस स्ट्रेसफुल नेचर को ये बताती है। बाकी कुछ त्रिभुज है जो प्रॉपर्टी के योग को बता रही है, ज़्यादा के ज़िंदगी पर प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। थोड़े टेंशन के नेचर को ये इंडिकेट कर रही है ज़रूर। बाकी मंगल प्रबल है तो फिर समस्याएं क्या है, ज़िंदगी बड़ी लग्जरी में रहती है और बड़े पराक्रमी रूप से ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी को अच्छा करते हैं। शुक्र बढ़िया है तो फिर कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, लाइफ में लग्जरी एनर्जी ये सब तो पर्याप्त रूप में रहता है, पर्याप्त मात्रा में। तो ये था इनका का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया और व्यक्तिगत रूप से आप अपने शास्त्र का दिखाना चाहते हैं और सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।